Hello everyone, this is Shilpa. Welcome back to sweet simple life. कैसे हो आप सब? सो, यहाँ पर लास्ट वीडियो जब मैंने आपको शेयर की थी, आ, मैं kidney हॉस्पिटल गई थी मेरा वैक्सीन लेने के लिए। सो, उस समय जो मैं वेजिटेबल लेके आई थी, सो, ये नेक्स्ट टू नेक्स्ट डे का vloge है, क्योंकि उसके बाद मुझे उस दिन फीवर था और आज भी फीवर ही है उस वैक्सीन की वजह से। सो, बस इसका ये जो जिंजर है ना, उसको मैंने पानी में भिगो दिया था। इस बहुत ज़रूरी होता है हम kidney पेशेंट के लिए, क्योंकि जिंजर में बहुत बहुत ही मिट्टी होती है, क्योंकि वो ग्राउंड से निकाली जाती है। सो, इसे अच्छे से थर्टी मिनट के लिए वाटर में सोक करके रखना चाहिए और इस तरह से जहाँ जहाँ भी आपको लगे उसका कर्विंग साइड है वहाँ से प्रॉपरली क्लीन करना चाहिए। कई लोग करते हैं कि जैसे बस धो के ऐसे ही रख देते हैं, अथवा तो फिर वैसे ही फ्रिज में रख लेते हैं और जब भी चाहिए तब उसे नल के नीचे जैसे होता है ना कि धो के तुरंत ही डाल देते हैं किसी भी चीज़ में, तो वो बिल्कुल भी ना करें। इसे प्रॉपर इस तरह से वाटर में सोक करके रखें, एक बार अच्छे से वॉश कर लें और फिर से इसे वॉश करें तो अच्छे से इसमें से मिट्टी निकल जाती है, वरना फिर क्या होता है कि वो हमारी kidney को डैमेज करता है। सो ये छोटी छोटी सी चीज़ें हैं जो बहुत ध्यान रखनी होती हैं। इसे प्रॉपर वॉश करके ड्राई करके ही फ्रिज में रखें और ये आराम से दो महीने चली जाएगी, आराम से दो महीने तक ये बिगड़ेगी नहीं। प्रॉपर इसे ड्राई करना है बस। सो हाँ, मैं lab के लिए गई थी, जैसे मैंने कहा आपको। आ, कई लोगों ने पूछा था कि सडनली क्यों। सो, ऐसा कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन मुझे सिंगल्स हुआ था, जिसे हर्प्स जॉस्टर भी कहा जाता है। आ, ये आ, हम लोगों की जो इम्यून सिस्टम वीक होती है ना, उसकी वजह से ये होता है। और मुझे लास्ट दिसंबर में हुआ था and I was in a hospital for two weeks for the shingles. और जो भी मेरी वीडियो देख रहा है, जिसको kidney वीक की प्रॉब्लम नहीं है, नॉर्मल भी बॉडी है, सो मुझे इंडिया का या दूसरे कंट्री का नहीं पता है वहाँ क्या सिस्टम है। और ये देखिए यहाँ ये वैक्सीन दी गई थी ना, सो काफ़ी यहाँ सूजन आ गई थी और इसी की वजह से फीवर भी हो गया था। सो बस छोटा सा मैंने आपको ये क्लिप यहाँ दिखा दिया। सो मैं ये बता रही थी आपको कि जो भी फिफ्टी के ऊपर की एज हो जाती है ना जिनको, उनको वैक्सीन लेना बहुत ज़रूरी है। ये मुझे पता नहीं था जब तक मुझे हुआ, मुझे हुआ इस चीज़ इस चीज़ का मुझे नॉलेज नहीं था कि वैक्सीन ली जाती है इस तरह से, और ना ही doctor ने मुझे मेंशन किया, मैं भी वो भूल गए होंगे, होता है कई बार इस तरह की चीज़ें। सो मेक श्योर अपने doctor से आप पूछें और ये वैक्सीन ले लें।
आफ्टर फिफ्टी। सो मुझे जब सिंगल्स हो गया ना, सिंगल्स होने के बाद अगर आपको हो जाता है उसके बाद वन ईयर के बाद वैक्सीन दी जाती है और तुरंत नहीं दी जाती है उसको। सो वन ईयर हो गया था मुझे, लास्ट दिसंबर में हुआ था। सो बस इस जनवरी को उन लोगों का ईमेल आया कि वैक्सीन लेना है, इस वजह से जाना था मुझे। सो यहाँ पर बस वेजिटेबल जो लेके आई थी वो भी मैं यहाँ साफ़ कर रही हूँ। ये turaikisabji बना रही हूँ और उसके छिलके की भी रेसिपी इसकी ऑलरेडी मैंने अपलोड की है आ, मेरे प्रीवियस वीडियो में। If you want you can check it out that. So हाँ, बस उसी की वजह से गई थी। सो मैं आज की यहाँ पे अपनी lab भी आपके साथ शेयर करूँगी। आ गई है अब, क्योंकि उसे दो दिन लगते हैं आने में, दो तीन दिन, तुरंत ही नहीं आती है। उन लोगों के पास आ गई थी लेकिन मेरे पास नहीं आई थी वो। सो, बस यहाँ पर ये मैं turaie chilke की इस तरह से काट लूँगी बारीक बारीक, इसे भी नहीं फेंकना चाहिए। और तुरई हमें kidney वाले पेशेंट को बहुत तुरई जितना हो सके उतना खाना चाहिए। आपके एरिया में अगर अवेलेबल है तो ज़रूर से जितना हो सके इतना कंज्यूम करें ये, क्योंकि वाटर कंटेंट इसमें काफ़ी होता है। मेरे एरिया में नहीं मिलता, जैसे मैंने कहा था कि मुझे कोई भी इंडियन सब्ज़ी खानी हो, लेनी हो तो मुझे दो घंटे ड्राइव करके जाना होता है। हमारा मार्केट यहाँ से टू आवर्स अवे है, सो इतना पॉसिबल नहीं होता है जाना। जब भी जाना होता है बस लेके आ जाती हूँ इस तरह से। सो तुरई तो जहाँ जि, जिस एरिया में मिलता है आप ज़रूर से खाया करें। तुरई है, लौकी है, इस तरह की जो वाटर कंटेंट सब्जियाँ होती है, बेल पेपर है, ये बहुत ही लिया करें आप। और हाँ, आज ना आप मेरे कपड़ों पे <laughs> बिल्कुल भी गौर मत करना, इग्नोर करना प्लीज़ उसे, क्योंकि जैसे मैंने कहा मुझे फ़ीवर है, सो मुझे कंफर्टेबल कपड़े पहनने थे और वो भी ठीक वाले थोड़े हो तो ज़्यादा कंफर्टेबल होगा मेरे लिए। इस वजह से मैंने इस तरह का <laughs> ड्रेसअप किया हुआ है, सो सॉरी फॉर that. और यहाँ पर मैं अपनी प्रेडनिसोन और जो फिर से रात को मैंने फ़ीवर की दवाई ली थी तो सुबह अच्छा था, लेकिन अभी फिर से थोड़ा लग रहा है, सो मैं यहाँ पे टाइलेनॉल ले रही हूँ। सो ये 500 हंड्रेड एम जी की ईच पिल है, यहाँ दो लेनी होती है, लेकिन मैं यहाँ एक ही लूँगी क्योंकि आ, फिर 1000 M G is not good for kidney, I mean अपनी बॉडी के हिसाब से है, मैं एक ही लेती हूँ एवरी एट आवर्स, अगर लगे तो, if needed every eight hours में लेती हूँ। अदरवाइज़ जैसे मैंने कहा रात को लिया था मैंने अराउंड आठ बजे, तो अभी अराउंड दस ग्यारह, मुझे एग्जैक्ट टाइम नहीं पता है, लेकिन उतना हुआ होगा। सो अब मुझे थोड़ा सा लग रहा है कि फीवर हो रही है, सो मैं यहाँ पर ले रही हूँ एक गोली इसके लिए। सो जितना हो सके उतनी गोलियाँ कम लेनी चाहिए हमें इस तरह की, लेकिन जब आपके ज़रूरत हो तभी लेनी चाहिए। सो इस तरह से मैं कट डाउन करती हूँ, लेकिन अगेन आप अपने doctor से ज़रूर से कंसल्ट करें। मैं फिर से रिपीट कर रही हूँ, मैं कोई doctor नहीं हूँ, ना ही मैं medical advisor हूँ, मैं जस्ट अपनी लाइफ शेयर करती हूँ जो kidney transplant survivor patient हूँ। सो यहाँ पर मैं छिलके की सब्ज़ी सबसे पहले छौंक दी हूँ। सो इसमें ज़्यादा मसाला नहीं जाता है, सिर्फ राई, हींग, ग्रीन चिली, हल्दी और नमक, बस इतना ही जाता है ये। उसके बहुत से बेनिफिट्स हैं, हमें इसे वेस्ट नहीं करना चाहिए, इस छिलके को भी ज़रूर से यूज़ करना चाहिए। अच्छा, यहाँ पर कई लोगों का ना ये कहना है कि आप अपना lab शेयर करो, अपना kidney creatinine क्या है आपकी, ये क्या है, लेकिन मैंने हर वीडियो में आपसे कहा है कि मेरी जब भी lab आएगी मैं आपके साथ शेयर ज़रूर से करूँगी। और वर्बली भी मैंने बताया है कि मेरी kidney creatinine कितनी रहती है, लेकिन शायद वो लोग पूरी वीडियो देखते नहीं हैं। लास्ट वीडियो में भी इस तरह के कमेंट आए हैं कि आपकी kidney creatinine कहाँ कितनी है, जबकि मैं यहाँ तक मैं बोल रही हूँ कि मैं अभी अभी lab करके आई हूँ और मैं अगली वीडियो में आप लोगों के साथ मैं अपनी lab ज़रूर से शेयर करूँगी। लेकिन फिर भी ये क्वेश्चन कमेंट में दो तीन लोगों ने किया है और वो एक ही पर्सन है जो बार बार ये क्वेश्चन करते हैं। सो वो लोग वीडियो बिल्कुल भी नहीं देखते हैं पूरी, बस आके क्वेश्चन करके चले जाते हैं। सो प्लीज़ इस रिक्वेस्ट है, आप वीडियो पूरी सुना करें। सो इससे आपको मैं यहाँ कोई ये वीडियो मेरे पर ठीक है, मैं अपना टाइम भी पास कर रही हूँ, अपनी लाइफ शेयर कर रही हूँ आप लोगों के साथ। सो कहीं ना कहीं मुझे भी बेनिफिट्स हैं कि मैं आप लोगों के साथ कनेक्ट हो रही हूँ और मैं कुछ बता सकूँ आप लोगों को, जो मैं मैंने भूल की है, जो गलतियाँ की हैं वो भी आपको मैं शो करूँ यहाँ, और जिन जिन चीज़ों से मुझे बेनिफिट्स मिले हैं उसको भी मैं शेयर करूँ आप लोगों के साथ। सो आप लोग अगर वीडियो नहीं देखोगे, सिर्फ आप kidney creatinine क्या है आपकी यहीं तक सीमित रह जाओगे तो ना आपको बेनिफिट्स मिलेगा ना ही मुझे वीडियो बनाने में मज़ा आएगा। सो प्लीज़ आप पूरी वीडियो देखा करें, तभी आपको समझ आएगा ना कि क्या है। अगर अच्छा, यहाँ पर हल्दी की भी मैंने एक वीडियो में मेंशन किया था कि हल्दी हमें कितनी लेनी चाहिए। सो कई बार ना मुझे कफ वगैरह हो जाता है, हमें होता ही है राइट, सीज़न जब भी आती है फ्लू सीज़न वगैरह, तो मैंने अपने डाइटिशियन से एक बार बात की कि भी हल्दी हम लोग के इंडियन में ऐसा होता है कि हल्दी खानी चाहिए कफ हो और ब्लड को क्लीन करने के लिए। सो कितना बेनिफिट्स है हल्दी हमारे लिए। सो वो तो यहाँ की है अमेरिकन, सो उन्हें इतना टर्मरिक के बारे में काफ़ी पॉपुलर हुआ है अब तो सब सभी जगह। फिर भी उन्होंने मुझे दो तीन दिन के बाद सर्च करके कहा कि तुम इंडियन हो तो अगर एवरीडे आप टू टाइम्स मील लेते हो, थ्री टाइम्स मील लेते हो और उसमें हल्दी यूज़ कर रहे हो, so that should be enough for your body. आधी चम्मच से ज़्यादा नहीं लेनी चाहिए हल्दी हमें। अगर आप हल्दी जिस दिन खाना क्विट करते हो, जैसे कि हम कोई कभी सैंडविच खा लिया, पिज़्ज़ा खा लिया, कुछ भी खा लिया, सो उसमें हल्दी नहीं आती है। सो आधी चम्मच आपको ले लेना है पानी के साथ, मिल्क के साथ, किसी के साथ भी लो। सो ये है हल्दी का रेशियो। अच्छा, मैं यहाँ दाल वगैरह नहीं बना रही हूँ, जैसे मैंने कहा मुझे फीवर है, साथ इतनी एनर्जी नहीं है। सो प्रोटीन के लिए मैंने यहाँ पे पनीर बनाया था सुबह। सो थोड़ा सा मसाला वाला पनीर मैं मौसमी के लिए कर रही हूँ और ये प्लेन जो पनीर है वो मैं अपने लिए रख रही हूँ एज अ प्रोटीन कंज्यूम के लिए। सो यहाँ पर ये छोटा सा मैंने क्लिप बता दिया आपको।
सो यहाँ turaikisabji भी हो गई है। सो हाँ, हल्दी का ये है, अगर सर्जरी वगैरह वगैरह करवाने जाना हो तो हल्दी बिल्कुल भी ना खाएं, मीन्स जो रूटीन में आता है वही लें, एक्स्ट्रा कंज्यूम ना करें, बिकॉज़ उससे हमारा ब्लड पतला हो जाता है और पतला ब्लड होने की वजह से जब वो सर्जरी करते हैं ना, सो ब्लड स्टॉप नहीं होता। फिर इस तरह का उन लोगों ने मुझे मेंशन किया था। सो ये छोटी-छोटी सी चीज़ें हैं जो मैं आपको ब्लॉग के थ्रू शेयर करना चाहती हूँ आपसे। सो मैं इसीलिए कहती हूँ कि अगर आप इस तरह का स्किप कर दोगे, वीडियो नहीं सुनोगे, तो ये चीज़ें आप मिस कर दोगे। सो ये बहुत इम्पोर्टेंट हो जाती है। जो जो मेरे पास नॉलेज है, जहाँ जो मैंने अनुभव किया है तेईस साल में मेरी, मैं वही आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती हूँ। सो बस बेसिक मसाले हमें यूज़ करने हैं। बहुत सारा ज़्यादा कई लोग ये भी पूछते हैं कि आप डाइट में क्या लेते हो। सो डाइट में बस हम सब कुछ खा सकते हैं, कोई भी ऐसा डाइट नहीं है। लेकिन हाँ, वो तो नॉर्मल बॉडी को भी अलाउ नहीं है कि फ्राई फूड खाओ या कुछ ओवर स्वीट खाओ इस तरह की। सो हम जो खाते हैं वही खाओ, बस ये होता है कि आपकी एक्टिविटी कितनी है। अगर आपकी एक्टिविटी ज़ीरो है तो आप आ, सिंपल दाल रोटी खाओगे वो भी नहीं पचेगा आपका। सो एक्टिव होना बहुत ज़रूरी है, तो आप सब कुछ खा सकते हो, एक्सेप्ट कि मीट वगैरह में ज़्यादा प्रोटीन होता है, सो उससे थोड़ा बच के रहा करो। जो खाते हैं वो खाया करो, लेकिन थोड़ा कम खाना चाहिए, उसमें प्रोटीन लेवल ज़्यादा होता है। सो बस यहाँ की ये देखिए मेरी रोटी सब्जी रेडी हो गई है। और जैसे मैंने कहा प्रोटीन के लिए मैंने पनीर लिया है, और मैं वैसे भी ज़्यादा प्रोटीन कंज्यूम नहीं करती हूँ इतना। आ, मैंने पहले भी कहा है आपसे कि प्रोटीन हमें बहुत वॉच करना होता है खाने में, थोड़ा सा कम लिया जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन ज़्यादा नहीं होना चाहिए। सो बस इन छोटी-छोटी चीज़ों का ध्यान रखना होता है। और जो सिंगल्स का मैंने आपको बताया, अगर आप कहोगे तो ये क्या होता है, किस तरह से मुझे अटैक किया था ये, और इसका डैमेज मेरी बॉडी में कितना कहाँ तक हुआ है, वो आपको मैं सारी एक वीडियो में शेयर करूँगी। वो काफ़ी इफेक्ट कर गया है मेरी बॉडी को, सो मैं वो आपके साथ ज़रूर से शेयर करना चाहती हूँ एक्चुअली। सो आप भी अलर्ट हो जाएं इन चीज़ों से। सो मैं ज़रूर से एक वीडियो में आप लोगों के साथ वो शेयर करूँगी। सो चलिए, यहाँ पे मेरा किचन वगैरह तो सब हो गया है, लंच भी हो गया है यहाँ पे। और अब मैं आप लोगों के साथ lab शेयर करूँगी अपना, जो अभी रिसेंटली हुआ है वही। सो बस यहाँ पर मेरे बर्तन वगैरह जैसे मैंने कहा सब कुछ हो गया, और लास्ट में मैंने कपड़े भी तय कर लिए, लॉन्ड्री की थी थोड़ी बहुत, सो वो भी हो गई यहाँ पे। और जो ये अदरक मैंने धो के रखा था अब कम्प्लीटली ड्राई हो गया है, आप यहाँ पे देख सकते हो, बिल्कुल भी इस तरह से ड्राई हो जाए तभी आप इसे फ्रिज में रखिए। और देख भी सकते हो आप कितना क्लीन हो गया है। बस इसी तरह से हमें क्लीन करके रखना है, तुरंत ही धो के यूज़ ना करें, इसमें काफ़ी मट्टी मिट्टी होती है, सो वो साफ़ नहीं होगी। सो बस ये प्रॉपर ड्राई हो जाए उसके बाद इसे आप स्टोर कर दे फ्रिज में, आराम से दो महीने तक ही रहती है इसी तरह से।
सो चलिए अब चलते हैं lab की तरफ, मैं आपको lab दिखा देती हूँ। अच्छा, तो सबसे पहले यहाँ पे हम आते हैं ग्लूकोज़ की आ, क्या बोलते हैं lab. सो यहाँ पे देखिए 80 मिलीग्राम्स ग्लूकोज बता रहा है यहाँ पे, और रेंज उसकी होनी चाहिए। साइड में मैंने आपको रेफरेंस रेंज भी बता दी है, 72 105, जो हर बॉडी के हिसाब से I think measure किया जाता है। सो मेरी बॉडी के हिसाब से इतना होना चाहिए। सो 80 है, so which is really good. उसके बाद ये आप देख सकते हो जुलाई 13 की है, सो वहाँ पे 17 है, 78 I mean to, so sorry 78 है। सो ग्लूकोज़ मेरा भगवान की मेहरबानी से बहुत ही अच्छा जाता है, कभी भी इतना हाई नहीं गया। बस हॉस्पिटलाइज हुई थी तब इंसुलिन लेना पड़ा था, क्योंकि वो midicine वगैरह की साइड इफ़ेक्ट के हिसाब से होते हैं अप एंड डाउन। सो बस ये ग्लूकोज़, ब्लड प्रेशर, ये सब मेंटेन करना बहुत ही ज़रूरी है kidney के लिए। सो जितने एक्टिव रहोगे उतना ये एक्यूरेट रहेगा ये ये चीज़ें। सो उसके बाद हम चलते हैं हीमोग्लोबिन पे। सो हीमोग्लोबिन तो आप सब सबको पता है कि हीमोग्लोबिन ना हमारा ऑलवेज़ लो रहता है। सो बस मेरा हीमोग्लोबिन ऑलवेज़ यहाँ 11 तक ही सीमित रहता है, 11 पॉइंट मीन्स 11.8 12, और हाईएस्ट मेरा गया है 13 तक। उससे ज़्यादा मुझे नहीं याद पड़ता कि उससे ज़्यादा कहीं मेरा हीमोग्लोबिन होगा। बस ये 11 टू 13 तक गया है, कई बार डाउन भी गया है, बहुत डाउन मीन्स 6 और 4 तक चला गया है हीमोग्लोबिन। और यहाँ तक की नौबत आ जाती है कि हीमोग्लोबिन चढ़ाना पड़ेगा, लेकिन ये हुआ नहीं था, लेकिन doctor ने यहाँ तक सजेस्ट कर दिया था। सो हम एनेमिक होते ही हैं, kidney जो जिनकी प्रॉब्लम होती है ना वो एनेमिक होते हैं, उन्हें ब्लड बनना बहुत मुश्किल होता है बॉडी में। लेकिन ये 11.8 वो काफ़ी अच्छा है मेरी बॉडी के हिसाब से, अदरवाइज़ 14 तक होना चाहिए, लेकिन this is also good. और उसके बाद आता है यहाँ, सो यहाँ पर ये है बर्न, जो blood urea nitrogen in our blood में होता है, जो लीवर में से प्रोटीन ब्रेकडाउन करके kidney से फिल्टर होके वेस्ट यूरिन थ्रू बाहर निकालता है। ये कहा जाता है कि इस ये जो अमाउंट है वो आपको आपकी kidney इंडिकेट करता है कि कितनी वर्क कर रही है। सो बस ये 18, 17, 16, 20 के अराउंड मेरा रहता है। 24 I think एक आध बार गया है, मुझे बहुत इतना ध्यान नहीं आ रहा है, लेकिन हाँ। सो मैंने यहाँ जितना हो सके उतना दूर तक मैंने आपको lab मेरी जो है वो आपको ट्राई की है। और उसके बाद आती है मेन kidney creatinine. सो यहाँ पर आप देख सकते हो इस बार मेरा kidney creatinine आया है 1.1, और लास्ट टाइम मैंने जुलाई में गई थी तो वो था 0.98। सो कभी-कभी अप एंड डाउन होते रहते हैं, 1.1 ऑल्सो is good. सो बस मैं हमेशा से कहती हूँ कि पानी बहुत सारा पिया कीजिए, और मेरी जो मैं रूटीन आपके साथ शेयर करती हूँ, मैं क्या खाती हूँ, कैसे करती हूँ, इस तरह से मेंटेन रखती हूँ। अगर आपको इंटरेस्ट है तो मेरे vloge में आप कंटिन्यू रहना।
और आपके जो भी क्वेश्चन हो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछना। मैं जितना हो सका जितनी इन्फॉर्मेशन मेरे पास होगी मैं आपको देती रहूँगी। सो आई होप सो ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव हो। जो भी आपको चाहिए था, जो आपके क्वेश्चन थे वो उसमें आपको मिल गए होंगे। और भी कोई क्वेश्चन हो जैसे मैंने कहा आप कमेंट कर सकते हो। सो, चलिए फिर मिलते हैं एक अच्छे से ब्लॉग के साथ। Until then take care and bye bye.